भार्थी जन्ता पार्टी और भार्थी जन्ता पार्टी की सरकार को उत्तर प्रदेश की जन्ता इसवाँ हटाने जा रही है उत्तर प्रदेश में बदलाब होने जा रहा है उत्तर प्रदेश में भार्थी जन्ता पार्टी का सफाय होगा क्योंकि किसान नौजमान और बैफारी और हर वर्ड की लोग इस सरकार से दुखी है ये कानून पहले वापिस लेने चीएते है बीजेपी को सरकार को अगर ये पहले कानून वापिस ले रहते है तो छेसों से और साथ सों के लगबा किसानों की जान नहीं जाती है इतना लंबा आंदूनन नहीं होता भारती जंदा पार्टी ने सिखों से किसानों से गवरा करके और जितने भी खिसानус अंदूनन में थे उनसे घवरा करके और उत्तुम्देस का चुनाओ क्योंकि उत्तफपदेस के चुनाओ का हाड़ने का मतलब है देश का राश्पती का जाना देश के आगए के समय की राजनेते एक परस्थितियं बचलना इसलिए उत्तुम्देस को चुनाओ को लेकर के और पंजाब के चुनाओ को लेकर के इन्होंने फैस्दा लिया है इनके लिए बोट महत्पूर्ण है, किसान महत्पूर्ण नहीं है अगर किसान महत्पूर्ण होते तो पहले दिन ही ये कानून बापिस हो जाते 700 के लेवर किसानों की जान नहीं जाती, शहीद नहीं होती समाजवादियों ने तैकिया है, सरकार बनने पर उन किसानों के परिवारों की 25 लाग से मदद होगी बनारसन आज परदान मंत्री है और एक महीने का तारकम वहा रखे जा रहे है बहुत अच्छी बात है, एक महीना नहीं दो महीना तीन महीना है, वहीं रहें अच्छी बात है वह जगह रहने वाली है, आखरी समय पर वहीं राजाता है परदान रसन अच्छी बात है अच्छी बात है अच्छी बात है झाल झाल